NAMASKAR, कैसे हैं आप सभी। आज आप क्या बना रहे हैं? आज मैं बना रही हूँ बहुत ही कम बजट में आसान सी रेसिपी, और वो है दाल फ्राई, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब लगेगी खाने में। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKazaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी, और आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसके इंग्रेडिएंट्स को वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको दाल को कुक करना होगा। तो दाल कुक करने के लिए हम एक कुकर लेंगे और उसमें ऐड करेंगे पानी। अगर हम एक कप दाल बना रहे हैं तो हमें दो कप पानी चाहिए, तो हम इसमें दो कप पानी ऐड कर देते हैं। जब तक पानी गर्म होता है तब हम एक कप तुअर दाल लेंगे, यानी अरहर का दाल, और इसे अच्छी तरह से वॉश कर कर कुछ देर के लिए पानी में रहने देंगे और इसे ढककर हम पानी को गर्म होने देते हैं। देखिए पानी गर्म हो गया है। अब हम इसमें तुअर दाल ऐड कर देंगे। और इसे ढककर इसमें झाग आने का इंतज़ार करेंगे, क्योंकि झाग आना बहुत ही ज़रूरी है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और नमक। इस सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। और जल्दी कुक होने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे सरसों ऑयल। इससे हमारा दाल बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनेगा। एक बार ये चीज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे हम दो सीटी लगाने तक कुक करेंगे। तो इसमें सीटी लग गया है। जब तक ये कुकर का हवा ठंडा होता है, जब तक हम दाल को फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई मसाला बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो हम यहाँ पर दो चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और फिर हम ऑयल को गर्म होने देंगे।
ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे जीरा और राई का छौंक लगाएंगे। छौंक लगाने वाले सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम हमने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। जब इसमें से चटका आने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिल्ली और इसे एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। इसे भी हम एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। फिर हम इसमें ऑनियन ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक कुक करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही लाजवाब और जायकेदार बनेगी, तो आप मेरे वीडियो को देखिएगा और ये एक बार आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फिर हम इसमें टोमेटो ऐड करेंगे और इसे जल्दी पकने के लिए हम इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। जब टमाटर हल्का गल जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा ये स्पाइसी बने तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं और भी रेड चिल्ली। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। आप वीडियो के अकॉर्डिंग ही स्पाइस ऐड मत करिएगा, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें स्पाइस ऐड करिएगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर और इसे एक दो मिनट कुक करेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर कर मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, पानी के कुछ बूंदे के छींटे मारकर। तो लीजिए ये तैयार हो गया है मसाला। अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ दूसरे स्टोव पे और मैं देखती हूँ कि मेरा कुकर ठंडा हुआ है या नहीं। तो ये भी पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब मैं आपको कुकर खोल कर दिखाती हूँ कि ये कैसा कुक हुआ।
तो देखिए ये कुक हो गया है और फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये मसाला। तो हम इसमें ऐड कर देते हैं टमाटर और प्याज वाले मसाले को। और इसमें जितना सारा लगा हुआ है मैं दाल को इसमें डालूँगी और इसे भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। बाकी बचे हुए को क्यों वेस्ट करना। और फिर इसे एक दो मिनट के लिए स्टोव पर धीमी आंच पर कुक कर लूँगी। तो लीजिए तैयार है दाल फ्राई मसाला। आप इसे रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या फिर चावल के साथ खाइए। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ, बट ज़्यादातर इसे आप चावल के साथ खाइएगा। ये चावल के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। फिर हम इसे गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया और ग्रीन चिली के साथ। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म दाल फ्राई मसाला। ये बहुत ही टेस्टी है। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही अच्छा लगेगा। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। मैं तो इसे टेस्ट कर कर बताती हूँ कि ये कैसा बना है। तो चलिए इसे टेस्ट कर लेते हैं। सच में ये बहुत ही टेस्टी बना है। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इसे बनाने के लिए आपको तो इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी, तो इंग्रेडिएंट्स को भी नोट कर लीजिए जो कि ये हैं। I am sure आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 इसे एक लाइक, और अगर अच्छी नहीं लगी है तो इसे डिसलाइक भी ज़रूर करें। बट हमें कमेंट कर कर बताएं कि आपने इसे डिसलाइक क्यों किया। और अच्छी लगे तो आप इसे अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें। और सबसे ख़ास सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली नई रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ Bharat. Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.